Hello everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है Teaching pariksha के आज के इस वीडियो में, जिसमें फ्रेंड्स हम लोग हमारा एनसीईआरटी बेस्ड जो हमारी एक संपूर्ण सीरीज चल रही है, सिलेक्शन वाली सीरीज, उसको एक कदम और आगे बढ़ाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स जल्दी से हम लोग यहाँ पर में हमारे सेशन को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ फ्रेंड्स हमारे साथ में यहाँ पर में जैसे ही हमने स्टार्ट किया है तब तक जो है फ्रेंड्स तीन सौ प्लस आप लोगों ने लाइक्स भी कर दिया। आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो फ्रेंड्स जितने भी लोग यहाँ पर में जुड़ चुके हैं, जल्दी जल्दी से इस सेशन को जहाँ भी शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ में, टेलीग्राम, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, सभी जगह पे जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे फ्रेंड्स। सभी को गुड इवनिंग, और जिन भी लोगों ने सेशन को लाइक कर दिया उन सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। ठीक है, चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ में। पहला क्वेश्चन आप लोगों के स्क्रीन के ऊपर में ये रहा। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूं आप लोगों से पहला क्वेश्चन की, तो पहला क्वेश्चन है आपका उष्णकटिबंधीय घास के मैदान लानोस कहाँ पाए जाते हैं। इसमें ना दो क्वेश्चंस छुपे हुए हैं। आप जो है ना, ठीक है, थोड़ा अपना नजरिया बदलो बस एक चीज से। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, पहली बात तो इसका मतलब क्या है, ट्रॉपिकल ग्रासलैंड का मतलब दोनों ट्रॉपिक्स के बीच वाला क्षेत्र, ठीक है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच वाला क्षेत्र, कर्क रेखा से मकर रेखा वाला। लानोस जो है घास के मैदान आपके उष्ण उष्णकटिबंधीय प्रकार के घास के मैदान है। लानोस किस प्रकार के घास के मैदान है, तो ये उष्णकटिबंधीय टाइप के घास के मैदान है। ये वाला आपका क्वेश्चन पहला वाला क्लियर हो गया। और लानोस जो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान है ये कहाँ पाए जाते हैं, ये ईस्ट अफ्रीका में, ब्राजील में, वेनेजुएला में या चिली में? तो आंसर होगा आप लोगों का फ्रेंड्स वेनेजुएला के अंदर में। ब्राजील के अंदर में कौन से पाए पाए जाते हैं? ब्राजील में जो पाए जाते हैं उनको कंपोज कहा जाता है, कंपोज, ठीक है, ब्राजील में कंपोज। वेनेजुएला में इनको लानोस कहा जाता है, और पूर्वी अफ्रीका के अंदर में इसको कहा जाता है सवाना, ठीक है, सवाना कहा जाता है, सवाना। तो ये आप लोगों ने याद रखना था फ्रेंड्स। ये उष्णकटिबंधीय घास के मैदान, ओके, उष्णकटिबंधीय, उष्णकटिबंधीय का मतलब होता है दोनों ट्रॉपिक्स के बीच वाले, उष्णकटिबंधीय, उष्ण का मतलब गर्मी, तो यहाँ सबसे ज्यादा गर्मी पड़ती है इस एरिया के अंदर में, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र के अंदर में, ये भी आप लोगों को याद रखना था, ठीक है। चलो तो फ्रेंड्स आंसर आपका ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पर में सी हो जाएगा। चलो जल्दी जल्दी से बताओ यहाँ पर में ईस्ट अफ्रीका के अंदर में क्या कहा जाता है। ट्रॉपिकल ग्रास ग्रासलैंड की बात हो रही थी, उष्णकटिबंधीय घास के मैदान की, तो उष्णकटिबंधीय घास के मैदान के बारे में ही बात कर लेते हैं सबसे पहले। उष्णकटिबंधीय घास के मैदान पूर्वी अफ्रीका में सवाना के नाम से जाने जाते हैं, ब्राजील में कंपोज के नाम से, ठीक है, और वेनेजुएला में लानोस के नाम से। सभी के सभी लिखो, ये चार, ये तीनों के तीनों लिखो आज। आज जो है ना आप लोगों से लास्ट में, ठीक है, इस इसी को मैं पूछता हूँ आप लोगों से कि इस ये कौन कौन सा है करके। जी हाँ बिल्कुल, एनसीईआरटी एससीईआरटी दोनों कवर हो जाएंगे आपके इसके अंदर में, क्योंकि आपको पता है कि एट के बाद में जितनी भी आप लोगों की बिहार के अंदर में भी एससीईआरटी एनसीईआरटी ही फॉलो होती है आपकी आ, सारी जगह के ऊपर में, ओके। तो East Africa savanna, Brazil campos, Venezuela llanos, ये याद रखना है आप लोगों ने। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स शीतोष्ण घास के मैदान भी होते हैं। शीतोष्ण का मतलब क्या होता है, मैं बार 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 आपको बता रहा हूँ फ्रेंड्स कि देखो ये अगर मान लो ये कंपोज वाला ये आप लोगों का है ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, ट्रॉपिकल एरिया, ठीक है, दोनों ट्रॉपिक्स के बीच वाला।
तो यहाँ ऊपर में ये वाला जो एरिया होता है आपका, इस एरिया को आप लोग कहते हो, ठीक है, टेम्परेट जोन। और बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर मैं मकर रेखा के नीचे वाला एरिया जो कि आर्कटिक सर्कल तक है, इसको भी आप लोग क्या कहते हो, इसको भी आप लोग कहते हैं टेम्परेट जोन। तो इन दो क्षेत्रों में जो घास के मैदान पाए जाते हैं, जो आपको ग्रीन कलर से दिखाई दे रहा है, उसको आप लोग कहते हैं शीतोष्ण घास के मैदान। और शीतोष्ण घास के मैदान अलग अलग प्रकार के ये है, ठीक है, जिसको हम लोग आगे में याद करेंगे। लेकिन आपको फिर भी मैं जस्ट हिंट दे देता हूँ, अर्जेंटीना में पंपास कहा जाता है, अमेरिका में प्रेरीज, अमेरिका, ठीक है, आप लोग याद रख लेना, उत्तरी अमेरिका के अंदर में इसको प्रेरी कहा जाता है, उत्तरी अमेरिका के लोग बहुत ज़्यादा प्रेयर कर रहे हैं ऐसा। अफ्रीका में वेल्ड कहा जाता है इसको, एशिया, सेंट्रल एशिया के अंदर में कहा जाता है, ठीक है, सेंट्रल एशिया, मध्य एशिया होना चाहिए था ये, तो मध्य एशिया के अंदर में स्टेपी कहा जाता है, और ऑस्ट्रेलिया में डाउन कहते हैं इसको। ऐसे आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। नाउ निम्नलिखित में से कौन सा स्थान प्रागैतिहासिक काल के लिए चित्रों के लिए प्रसिद्ध है, प्री हिस्टोरिक पेंटिंग्स के लिए प्रसिद्ध है, मतलब प्रागैतिहासिक काल के समय की चित्रों के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है। कौन सा वाले समय, कौन से वाले इसकी बात हो रही है? जल्दी जल्दी से फ्रेंड्स आंसर करते जाएंगे, पोल भी आप लोगों की तरफ में आ रहा है, जल्दी से आंसर कर दीजिए। तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा भीमबेटका। भीमबेटका भाई साहब तुम्हारा पोस्टमार्टम करना है, इधर आओ साइड में, कहाँ पर हो तुम? मध्य प्रदेश के अंदर में, ठीक है, मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के अंदर में। सबसे पास में कौन सी वाली रिवर हो सकती है तुम्हारी? तो यहाँ पर मैं नर्मदा नदी सबसे पास में हो है इसकी, नर्मदा के पास में मिलेगा आपको, ठीक है। भीमबेटका कौन सी वाली साइट है? तो कौन सी साइट है ये प्रागैतिहासिक काल के अंदर में फेमस है, प्रागैतिहासिक काल की, प्री हिस्टोरिक काल की। बट प्री हिस्टोरिक काल तो तीन तीन प्रकार का होता है, प्री हिस्टोरिक पीरियड तीन प्रकार का होता, ठीक है। कौन सा कौन सा? पैलियोलिथिक, मेसोलिथिक, नियोलिथिक, ठीक है। जो पूरा पूरा पाषाण, ठीक है, पूरा पाषाण, मध्य पाषाण और नौ पाषाण। प्रागैतिहासिक काल तो तीन प्रकार के होते हैं, पूरा पाषाण मतलब सबसे पुराना, फिर मध्य पाषाण, ठीक है, और फिर नौ पाषाण। तो ये कौन से वाले समय का है, ठीक है, ये कौन से वाले समय का है, प्री हिस्टोरिक में कौन से वाले समय का है? तो भीमबेटका आपका पैलियोलिथिक एज का है, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, पैलियोलिथिक एज का ये वाले इसका है, पैलियोलिथिक का पूरा पाषाण समय काल का है। तो ये भी आप याद रखोगे फ्रेंड्स, पैलियोलिथिक, पैलियो पैलियोलिथिक मतलब सबसे पुराना वाला जो है आप लोगों का समय काल, जब हम लोग एकदम नंगू पुंगू घुमा करते थे, उस समय काल का है ये पूरा पाषाण, ठीक है, सबसे पहले वाला। तो पूरा पाषाण समय काल की जगह है भीमबेटका मध्य प्रदेश के अंदर में, जहां पर में हम लोगों को चित्र मिलते हैं। ओके, चलिए, तो आंसर इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चित्रों के लिए फेमस कौन सा प्रागैतिहासिक काल है? भीमबेटका है। भीमबेटका पूरा पाषाण काल के समय है, ये एक साइट है मध्य प्रदेश में है, नर्मदा नदी के पास में है। सांची की बात करूं फ्रेंड्स आप लोगों से, तो सांची जो है ये भी मध्य प्रदेश के अंदर में, लेकिन ये प्रागैतिहासिक काल की जगह नहीं है। यहाँ पर मैं सांची का स्तूपा है जो अशोका ने बनवाया था, ठीक है।
Now friends, निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? ठीक है, Uttarakhand P C S R O A R O previous year paper है फ्रेंड्स आपका दो हज़ार सोलह का, उसका क्वेश्चन है ये। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भूमध्य रेखा को दो बार काटती है? अरे ये कैसी पृथ्वी है हमारी, ठीक है, यहाँ पर में ये हमारी पृथ्वी मान लो, ठीक है, ये भूमध्य रेखा है। हमारा भारत जो है ये अलग सलग ऊपर में है। देखो थोड़ा सा ध्यान रखना, हमारा भारत जो है वो पूरी तरह से भूमध्य रेखा के ऊपर में है, उत्तरी गोलार्ध में हमारा भारत, ठीक है। यहाँ पर में अफ्रीका में, ठीक है, अफ्रीका के अंदर में यहाँ पर में, ठीक है, एक नदी है जिसका नाम है जायरे नदी, ठीक है, जायरे नदी ये दो बार काटती है, ये याद रखना है आप लोगों ने, जिसको कॉन्गो नदी के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो कॉन्गो नदी या जायरे नदी जो है ये अफ्रीका में है, जो भूमध्य रेखा को दो बार काटती है, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। तो आंसर होगा आप लोगों को ऑप्शन नंबर ए। हमारे भारत के अंदर से जाता है फ्रेंड्स आप लोगों का एक एक हमारे यार, ठीक है, हमारे भारत में से भी एक जाती है रेखा जिसका नाम है कर्क रेखा। कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है माही नदी, कर्क रेखा को, ठीक है, वो कर्क रेखा को काटती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर को, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है। तो इक्वेटर को दो बार कट करती है जायरे रिवर या कॉन्गो रिवर, ये यहां पर मैं आप देख सकते हो दो बार काटती है। एलिफेंटा की गुफाएं कहां पर में स्थित है? M P police S I official paper के अंदर में आया था फ्रेंड्स, और मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि ये एनसीईआरटी बेस्ड है आप लोगों का पूरा का पूरा, आपके बिहार में सीटेट के अंदर में, ठीक है, आप लोगों की डी ट्रिपल एस बी के अंदर में, सुपर टेट यूपी के सुपर टेट के अंदर में, यूपी के आर ओ ए आर ओ के अंदर में आप लोगों का, यूके उत्तराखंड का मैंने आपको बता दिया, पूरा एनसीईआरटी बेस्ड जहां जहां भी पूछा जा सकता है सारा बता रहा हूँ आप लोगों को मैं, ठीक है, रेफरेंस के साथ में। जल्दी जल्दी से शेयर भी करते रहेंगे। जिस दिन हमारे दो हज़ार प्लस प्लस हो जाएंगे फ्रेंड्स लाइव, उस दिन हम लोग जो है इलेवन ट्वेल्थ का भी स्टार्ट कर देंगे। तो यहाँ पर मैं आंसर देखिए, एलिफेंटा की गुफाएं जो है आप लोगों की ये महाराष्ट्र में मिलेंगी आपको, मुंबई के तट में, ठीक है, ये आप लोगों ने याद रखना है, मुंबई के तट में महाराष्ट्र के अंदर में है। एलिफेंटा की गुफाओं को बनाने का श्रेय जो है फ्रेंड्स राष्ट्रकूट राजाओं को दिया जाता है। ओके, यहाँ पर मैं इधर में राष्ट्रकूट वंश का शासन था, तो जब उनका शासन था तो मुंबई के तट के ऊपर में एलिफेंटा की गुफाएं बनाई गई थी राष्ट्रकूट राजाओं के द्वारा। तो आंसर इसका होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, महाराष्ट्र के अंदर में, ठीक है। ये एलिफेंटा आइलैंड आप लोगों को यहाँ मुंबई के तट पे मिलेंगे, ठीक है। आ, उकाई डैम जो है कहाँ पर में, कौन से नदी के ऊपर में लोकेटेड है उकाई डैम? देखिए फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को हिंट देता हूँ, जिस नदी के ऊपर में ये लोकेटेड है ना, वो नदी आप लोगों की जो है पूरब की तरफ में बहन पश्चिम की तरफ में बहने वाली नदी है, अरब सागर में जाकर मिल जाती है ये नदी, ठीक है। तो अरब सागर की तरफ में मिल जाने वाली नदी है ये, ये एक पॉइंट आप लोग याद रखोगे। दूसरा वाला जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बताता हूँ कि ये उकाई डैम आपका गुजरात के अंदर में है, ठीक है, गुजरात के अंदर में, ये भी आप लोगों को दे दिया मैंने। बताओ देखिए दो नदियां मेन वाली है जो आप लोगों की इधर साइड में जा रही है, एक तो नर्मदा है, ठीक है, और एक है तापी। तो तापी नदी जो है ना उसके ऊपर में बना हुआ है यहाँ पर में ये उकाई डैम आप लोगों का, तापी नदी के ऊपर में, ठीक है। कौन सी नदी के ऊपर में बना हुआ है? तापी या ताप्ती नदी जो है उसके ऊपर में बना हुआ है ये गुजरात के अंदर में। तो ये इसको याद रखना है आप लोगों ने। नर्मदा नदी और तापी नदी दोनों के दोनों ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। अगर मैं माही नदी की बात करूं आप लोगों से, ये माही नदी जो है, ये माही नदी इस तरीके से जाती है राजस्थान की तरफ में, फिर वो टर्न मारती है, उई माँ मैं किधर आ गई, वापस जाना इधर में, फिर साबरमती में जाकर वो मिल जाती है। तो इसको थोड़ा सा आप लोग यहाँ पर में याद रख सकते थे फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों का, ठीक है। ऊपर की तरफ में जाके इस तरीके से फिर नीचे की तरफ में आती है। ओके, माही नदी इसी वजह से दो बार काटती है वो आप लोगों की किसको, कर्क रेखा को, यहाँ से कर्क रेखा को दो बार काटती है। आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पर मैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में। उससे पहले आप लोग यहाँ पर मैं देख लीजिए फ्रेंड्स, सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी के ऊपर में बना हुआ है गुजरात के अंदर में ही। उसके बाद में अगर मैं बात करूँ आप लोगों से फ्रेंड्स, आप लोगों का जो नर्मदा नदी के ऊपर में बना हुआ है, नर्मदा नदी पर ही सरदार सरोवर बांध के पहले वो है इंदिरा सागर डैम, इंदिरा सागर बांध, वो भी नर्मदा पर है लेकिन वो मध्य प्रदेश में है। ओके, उकाई डैम के बारे में जो मैंने अभी आपको बताया ये भी गुजरात में है, तापी या ताप्ती नदी के ऊपर में बना हुआ है, ठीक है। गोविंद वल्लभ पंत सागर या रिहान डैम इसको बोला जाता है, ये उत्तर प्रदेश में है, रिहान नदी के ऊपर में बना हुआ है। रिहान नदी जो है ये ये नदी आप लोगों की सोन नदी में जाकर मिल जाती है और सोन नदी जो है फिर गंगा नदी में जाकर मिल जाती है। ऐसा है इसका पूरा का पूरा फ्लो, ठीक है। उसके बाद में टिहरी बांध जो है फ्रेंड्स, ये आपका सबसे ऊंचा बांध है, उत्तराखंड में है, भागीरथी नदी के ऊपर में बना हुआ है और यही भागीरथी नदी बाद में जाकर गंगा नदी के नाम से जानी जाती है, ठीक है। चलो, बाबर ने भारत में मुगल शासन की स्थापना किस वर्ष की थी? M P police S I official paper दो हज़ार सत्रह का क्वेश्चन है आप लोगों का। जल्दी से इसका आंसर करेंगे सभी लोग और लाइक एंड शेयर भी करते रहिए फ्रेंड, जितने भी लोग देख रहे हैं जल्दी जल्दी से सभी के सभी। जी हाँ बिल्कुल, एस एस सी में भी काम आएंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, पूरा एन सी ई आर टी का जिस्ट आप लोगों को करवा रहे हैं, पूरा का पूरा एन सी ई आर टी का जिस्ट। तो पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर में फ्रेंड्स उसने स्थापना की थी। कौन से राजा को उसने हराया था ये बताइए, बाबर ने कौन से राजा को हराया था, जल्दी जल्दी बताओ आप लोग, ठीक है। तो उसने जो है फ्रेंड्स बाबर ने हराया था इब्राहिम लोधी को, इब्राहिम लोधी को इसने हरा दिया था। लोधी वंश का लास्ट शासक था इब्राहिम लोधी, उसको हराया था पानीपत के पहले युद्ध में, ठीक है। पानीपत का पहला युद्ध हुआ था, उसमें इब्राहिम लोधी को हराकर जो है उसने भारत के अंदर मुगल सल्तनत की स्थापना की थी। तो ये भी आपको याद रखना है, पंद्रह सौ छब्बीस के अंदर में पानीपत की पहली लड़ाई। तो आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। पानीपत की पहली लड़ाई के अंदर में बाबर ने इब्राहिम लोधी को हराकर भारत में मुगल सल्तनत की स्थापना की। भारत में क्रिप्स मिशन के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन थे? पहली बात तो ये क्रिप्स मिशन क्या है और कब आया था, पहले ये तो बताओ सर, उसके बाद में देखेंगे प्रधानमंत्री कौन है करके, ठीक है। क्रिप्स मिशन जो है फ्रेंड्स ये आया था भारत में नाइनटीन फोर्टी टू में। स्टैफोर्ड क्रिप्स नाम के एक व्यक्ति थे, स्टैफोर्ड, ठीक है, क्रिप्स, उनको भारत भेजा गया था भारतीय लोगों से मदद की अपील करने के लिए, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था, है ना। वर्ल्ड वॉर टू आपको पता होना चाहिए, वर्ल्ड वॉर टू जो है फ्रेंड नाइनटीन थर्टी नाइन से लेकर नाइनटीन फोर्टी फाइव तक चला है। तो नाइनटीन थर्टी नाइन से नाइनटीन फोर्टी फाइव के बीच में जब वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था तो भारतीय लोग कोई आंदोलन ना करे और ब्रिटिशर्स की मदद करे वर्ल्ड वॉर टू के अंदर में, उस प्रस्ताव को लेकर क्रिप्स मिशन भारत में आया था, स्टैफोर्ड क्रिप्स के नेतृत्व में नाइनटीन फोर्टी टू में आया था, ठीक है। उस समय में उस समय में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे विंस्टन चर्चिल, ठीक है, विंस्टन चर्चिल क्रिप्स मिशन के समय में नाइनटीन फोर्टी टू के अंदर में। कितने लोगों ने सही आंसर दिया है यहाँ पर में? देखिए हम लोग यहाँ पर में केवल और केवल सत्ताईस उनतीस प्रतिशत लोग हुए अभी यहाँ पर में, ठीक है, जिन्होंने सही आंसर दिया है। तो आंसर जो है फ्रेंड्स विंस्टन चर्चिल होगा। दो चीज़ों में कंफ्यूज नहीं होना है कभी भी, ध्यान से सुनो। अब आप लोगों को एग्जाम क्लियर करना है ना, मैं आपको बता रहा हूँ कहाँ पर मैं बच्चे कंफ्यूज होते हैं, मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से सुनना आप सभी लोग फ्रेंड्स। एक है आप लोगों का क्रिप्स मिशन, ठीक है, क्रिप्स मिशन। क्रिप्स मिशन कब आया था आप लोगों का? ये आया था आप लोगों का नाइनटीन फोर्टी टू के अंदर में, ठीक है। और एक है आप लोगों का cabinet mission, cabinet mission, cabinet mission, okay, ये आया था भारत के अंदर में नाइनटीन फोर्टी सिक्स के अंदर में। दोनों में कंफ्यूजन नहीं होना है, आप कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों ने, दोनों अलग अलग है, ठीक है। जो क्रिप्स मिशन जब आया था आप लोगों का, तो क्रिप्स मिशन के समय में जो प्रधानमंत्री थे वो थे विंस्टन चर्चिल, विंस्टन चर्चिल, ठीक है, विंस्टन चर्चिल थे, ओके। लेकिन जब कैबिनेट मिशन भारत में आया और भारत को आज़ादी देने के लिए आया था कि भारत की आज़ादी को कैसे फास्ट अप किया जा सकता है, उस समय में थे क्लीमेंट एटली, क्लीमेंट एटली। तो भारत की आज़ादी के समय में और कैबिनेट मिशन के समय में जो प्रधानमंत्री थे वो थे क्लीमेंट एटली। ऐसे याद रखना है आप लोगों ने। अब कंफ्यूज तो नहीं होंगे कभी भी, क्रिप्स मिशन पहले आया कि कैबिनेट मिशन पहले आया? चलो ये बता दो, पहला पॉइंट तो ये बताओ मेरे को कि क्रिप्स मिशन पहले आया कि कैबिनेट मिशन पहले आया, बताओ जल्दी जल्दी से प्यारे प्यारे बच्चों, जल्दी जल्दी से बताओ यहाँ पर मैं। अरे ऐसे ही याद करवाता रहूंगा, जितना ज्यादा आप लोगों का रिस्पॉन्स रहेगा उतना ज्यादा मैं आप लोगों के लिए बढ़िया से एक्स्ट्रा पॉइंट के साथ में याद करवाता रहूंगा। जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर भी करते रहेंगे सभी के सभी लोग। क्रिप्स मिशन जो है नाइनटीन फोर्टी टू में आया था, पहले आया था, और कैबिनेट मिशन बाद में आया। अब मुझे ये बताओ कि क्रिप्स मिशन कौन से साल में आया था और कैबिनेट मिशन कौन से साल में आया था। अब ये ये पॉइंट वापस से लिखो, मेरे को पता है कि कैसे आप लोगों से रिविजन करवानी है ना, ये मेरे को अच्छे से पता है, ठीक है, कि किस तरीके से आप लोगों के दिमाग के अंदर में वो न्यूरॉन्स के न्यूरॉन्स के पाथ बनाए जा सकते हैं। आपको पता है ना दिमाग के अंदर में न्यूरॉन्स होते हैं आपके, ठीक है, उसका साइक एक पूरा पैटर्न होता है जिससे आपको चीजें याद आती है, और वो मेरे को पता है अच्छे से कैसे बनाना है, तो मैं बराबर बना रहा हूँ, आप लोग फॉलो करते जाओ अच्छे से, ओके। अब बताओ कि क्रिप्स मिशन कब आया था और कैबिनेट मिशन कौन से साल में आया था, अब लिख दो आप लोग। अब देखना आप लोगों के दिमाग में वो न्यूरॉन बन जाएगा अच्छे से, कभी भी आप देखोगे आपको याद आएंगी ये चीज़ अब, ठीक है। चलिए, क्रिप्स मिशन के समय में विंस्टन चर्चिल थे प्रधानमंत्री, और कैबिनेट मिशन के समय में क्लीमेंट एटली, भारत की आजादी के समय में भी क्लीमेंट एटली थे। चलो।
Now friends, Kanha राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? Delhi police constable previous year paper अंदर में आया हुआ ही है ये आपका कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है मध्य प्रदेश, हरियाणा, कर्नाटक या मणिपुर कहाँ पर में है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों को मध्य प्रदेश के अंदर में मिलेगा, ये याद रखना है आप लोगों ने। मध्य प्रदेश के अंदर में जो है फ्रेंड्स आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ इस जगह के ऊपर में आपका ये पुराना वाला मैप है मध्य प्रदेश का, ओके। अब यहाँ से छत्तीसगढ़ जो है आपका अलग हो गया है, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को मिलेगा कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश के अंदर में। आपको पता है फ्रेंड्स, चलो अभी इसकी बात निकली है तो आप लोगों को बता देता हूँ, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक ही राज्य थे। कितने लोगों को पता है ये बात? पहले मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ एक ही था, छत्तीसगढ़ अलग नहीं था। छत्तीसगढ़ जो है फ्रेंड्स याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, अलग राज्य के रूप में निर्मित हुआ आप लोगों का फर्स्ट नवंबर को, ठीक है, फर्स्ट नवंबर सन दो हज़ार को निर्मित हुआ था, ये याद रखना है आप लोगों ने, छत्तीसगढ़, ठीक है, फर्स्ट नवंबर सन दो हज़ार को। अब इतनी बात निकली तो एक चीज़ और बता दूं मैं आप लोगों को, आप लोगों के बहुत काम आएंगी, अगर आप इजाज़त दो तो मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताता हूँ, बहुत ही काम वाली चीज़ है, काम की चीज़ है, ठीक है, बहुत कम लोग इसके ऊपर में ध्यान देते हैं। देखो फ्रेंड्स, ठीक है, आपको पता होना चाहिए कि सन दो हज़ार के अंदर में, ठीक है, तीन राज्यों का गठन हुआ था, तीन राज्यों का गठन हुआ था, ओके। एक था आप लोगों का सबसे पहले छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ का गठन जो है अभी मैंने आपको बताया फर्स्ट नवंबर को हुआ था सन दो हज़ार में, मध्य प्रदेश से अलग होकर। एक राज्य था आप लोगों का उत्तराखंड, ठीक है, उत्तराखंड, ये इसका गठन हुआ था आठ आप लोगों का नवंबर को, ठीक है, ये हुआ आपका, ये भी आपका ये यूपी से अलग हुआ था आप लोगों का। इसके बाद में अगर हम लोग बात कर लेंगे फ्रेंड्स आप लोगों के नेक्स्ट वाले पॉइंट की, जो आप लोगों का है वो है झारखंड, ठीक है, नौ नवंबर है, ठीक है। झारखंड की बात करेंगे आप लोगों के, झारखंड, झारखंड की, तो झारखंड कब अलग हुआ था? ये हुआ था आप लोगों का फिफ्टींथ नवंबर को। फिफ्टींथ नवंबर को क्यों अलग हुआ था, पंद्रह तारीख तक क्यों रुके? क्योंकि बिरसा मुंडा का हैप्पी वाला बर्थडे है उस दिन, ठीक है, बिरसा मुंडा का हैप्पी बर्थडे होता है, बिरसा मुंडा का जन्मदिन होता है फ्रेंड्स, इसी वजह से इस दिन किया था बिरसा मुंडा, ठीक है। आदिवासी लोगों के जो है फ्रेंड्स यहाँ पर में उनके अधिकारों के लिए उन्होंने लड़ाई लड़ी थी, इसीलिए जनजातीय, ठीक है, यहाँ पर में गौरव दिवस के रूप में भी मनाया जाता है पंद्रह नवंबर को आप लोगों का। तो पंद्रह नवंबर जो है फ्रेंड्स ये याद रखना है आप लोगों ने। बिरसा मुंडा कौन है सर? ये बिरसा मुंडा जो है ये एक आदिवासी नेता थे, आदिवासियों के लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा लड़ाई लड़ी है आदिवासियों के, ठीक है, मुंडा ट्राइब, मुंडा, ओराव और संथाल जनजातियों के नेता थे ये, ठीक है। बहुत ही कम उम्र के अंदर में मृत्यु हो गई थी कोरेला से, कोलेरा से, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स इन्होंने जो है झंडा बुलंद किया था, सफ़ेद झंडा उनका प्रतीक चिन्ह था, मुंडा आंदोलन, बिरसा मुंडा, ओके। चलिए, तो सन दो हज़ार में तीन राज्यों की स्थापना हुई थी, ये भी आप लोग याद रख लेना, आप लोगों के लिए काम आएगा, आप लोगों को इस वजह से बता दिया मैंने आप लोगों को, ठीक है। चलिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। आप लोगों के भारत का कौन सा तट अक्सर चक्रवात से प्रभावित होता है? और ये क्वेश्चन आप लोगों को बता दूं फ्रेंड्स कि सीटेट का पेपर वन जो है उसमें भी आ चुका है, सीटेट पेपर वन के अंदर में भी आ चुका है आप लोगों का ये क्वेश्चन कि भारत का कौन सा राज्य का तट है जो अक्सर चक्रवात से प्रभावित होता है या सबसे ज्यादा साइक्लोन कहाँ पर में आते हैं। सबसे ज्यादा साइक्लोन जो है फ्रेंड्स भारत के अंदर में आते हैं हमारे उड़ीसा राज्य के अंदर में, ठीक है। तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है, एनसीईआरटी से पूछा गया क्वेश्चन था ये आपका। उड़ीसा राज्य के अंदर में सबसे ज्यादा आते हैं चक्रवात, ये याद रखोगे आप सभी लोग, ठीक है, याद रहेगा आप लोगों को, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाना चाहूंगा यहाँ पर मैं, ये ईस्टर्न कोस्ट है और ईस्ट कोस्ट में भी यहाँ उड़ीसा के अंदर में सबसे ज्यादा चक्रवात आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है। तो भारत का उड़ीसा राज्य सबसे ज्यादा साइक्लोन प्रोन है और साइक्लोन सबसे ज्यादा यहीं पर आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे उड़ीसा के अंदर में। भारतीय रेलवे के जनक के रूप में किसको जाना जाता है? भारत की भारतीय रेलवे जो है फ्रेंड्स, ये आप लोगों को याद रखना है कि पहली बार जो है हमारे भारत के अंदर में बॉम्बे से थाने के बीच में चली थी, ठीक है। और यही उस समय में भारत के जो है गवर्नर जनरल थे जिनके समय में चलाई गई थी। तो इसी वजह से आप लोगों से बोला जा रहा है कि भारत के रेलवे के जनक किसको कहा जाता है। बहुत बढ़िया, देखिए आप लोगों के आंसर आ रहे हैं फ्रेंड्स, तो आंसर आप लोगों को हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी। चाहे इन्होंने कुछ भी गलत काम किया हो, कितने भी भारत के अंदर में अठारह सौ अड़तालीस के अंदर में हड़प की नीति लेकर आए थे, ठीक है, और भारतीय लोगों पर काफ़ी सारी चीज़ें भी की इन्होंने, लेकिन फ्रेंड्स भारत के लिए इनका जो एक तोहफा था वो था भारतीय रेलवे का निर्माण। तो अठारह सौ तिरेपन के अंदर में, अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ तिरेपन में इन्होंने जो है फ्रेंड्स भारत के अंदर में पहली रेलवे लाइन बिछवाई थी इन्हीं के समयकाल के अंदर में। ओके, तो आंसर आप लोगों का हो जाएगा यहाँ पर मैं ऑप्शन नंबर डी, सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है। Answer is option number D, Lord Dalhousie. Okay, भारतीय रेलवे के जनक। अठारह सौ तिरेपन के अंदर में पहली बार रेलवे चलाई गई थी मुंबई में, ठीक है, मुंबई से थाने के बीच में। ओके, भारतीय रेलवे के जनक। निम्नलिखित में से किस युद्ध में मुगल साम्राज्य के संस्थापक बाबर ने भारत में पहली बार तोप और गोला बारूद का प्रभावी ढंग से इस्तेमाल किया था? भारत के अंदर में पहली बार तोप और गोला बारूद का इस्तेमाल, सेवन स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी का दिया है ये फ्रेंड्स, सेवन स्टैंडर्ड की एनसीईआरटी, ठीक है। सर उड़ीसा कब अलग हुआ? पल्लवी कुमारी जी, उड़ीसा जो है ये बिहार के साथ में था पहले, ठीक है, बिहार के साथ में था और बिहार के साथ में हो, होकर ये इधर साइड से अलग हुआ था आप लोगों का एक अप्रैल, ठीक है, फर्स्ट अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को, ठीक है। तो I hope आपको आपका आंसर मिल जाएगा। एक अप्रैल उन्नीस सौ छत्तीस को अलग हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस के कानून के जरिए, ठीक है। तो तोप और गोला बारूद का पहली बार इस्तेमाल जो है फ्रेंड्स पानीपत की पहली लड़ाई के अंदर में हुआ था भारत के अंदर में, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है। पानीपत की पहली लड़ाई याद रहेगा आप सभी लोगों को ये पॉइंट। पानीपत की पहली लड़ाई किसके किसके बीच में हुई थी, अगर ये क्वेश्चन आ जाए आप लोगों से, तो पानीपत की पहली लड़ाई जो है फ्रेंड्स याद रखना है बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुई थी। जीता कौन था? बाबर जीता था, इब्राहिम लोधी हार गया था। लोधी वंश खत्म हो गया, दिल्ली सल्तनत खत्म हो गई पूरी तरह से, और बाबर ने मुगल सल्तनत की स्थापना कर दी। ओके, कालीबंगा जहां प्राक हड़प्पा संस्कृति के अनेक स्थल पाए गए हैं, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में स्थित था?
या फिर है अभी भी कालीबंगा, ठीक था क्या? कालीबंगा तो है ही, वो कहाँ चला गया? तो कालीबंगा जो है फ्रेंड्स आप लोगों को बताना है कि कहाँ पर में मौजूद है, कौन से राज्य में मिलेगा आपको। चलिए एक हज़ार से ज़्यादा लोग यहाँ पर में जुड़ चुके हैं फ्रेंड, जल्दी जल्दी से लाइक एंड शेयर करते रहेंगे आप सभी लोग, ताकि जो है हमारा जो आंकड़ा है दो हज़ार का जल्दी से जल्दी हम लोग उसको पार कर सके। जिन भी लोगों ने Teaching pariksha चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है वो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेंगे फ्रेंड्स जी। तो कालीबंगान जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों को मिलेगा राजस्थान के अंदर में। कालीबंगान के बारे में मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बता दूं, ठीक है। कालीबंगान के अंदर में आप लोगों को फ्रेंड्स जूते हुए खेत के सबूत मिले हैं। एन सी ई आर टी में जो पॉइंट दिया हुआ है वो बता रहा हूँ, बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें आप लोगों की। जूते हुए, ठीक है, जूते हुए खेत के सबूत लिखो यहाँ पर मैं, प्लव जो है एग्रीकल्चरल फील्ड या जूता हुआ खेत आप लोगों को कहाँ पर में मिला है? कालीबंगान के अंदर में मिला है। इसके अलावा जो है फ्रेंड्स कालीबंगान और लोथल ऐसी जगह है, कालीबंगान में, ठीक है, कालीबंगान और लोथल के अंदर में आप लोगों को फायर अल्टर्स मिले हैं, फायर अल्टर्स, ठीक है, fire altars, fire altars, fire altars, fire altars का मतलब होता है अग्निवेदी, ठीक है, या हवन कुंड भी बोल सकते हो आप लोग उसको, ठीक है, अग्नि, ओके, अग्निवेदी, अग्निवेदी, जहां पर मैं हवन कुंड वगैरह किया जाता हूँ, फायर अल्टर्स। तो कालीबंगान और लोथल के अंदर में मिले आप लोगों को, ये ये याद रखना है आप लोगों ने। ओके चलिए, तो आंसर जो है आप लोगों को हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जूते हुए खेत के सबूत आप लोगों को यहाँ पर में कालीबंगान में मिले हैं, लोथल और कालीबंगान के अंदर में आपको फायर अल्टर्स भी मिले। लोथल की बात निकली है तो लोथल है कहाँ पर में? अब ये भी तो सवाल उठता है कि लोथल की जब बात निकली है तो लोथल है कहाँ पर में? लोथल, लोथल कौन से राज्य में, जल्दी से कमेंट करके सभी लोग बताएंगे मुझे। तो कालीबंगान मैंने आपको बताया फ्रेंड्स कि यहाँ पर मैं आपको जो है राजस्थान के अंदर में मिलेगा आपको, ठीक है। लोथल अब जब मैंने आपसे पूछा है तो लोथल जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों को मिलेगा यहाँ पर में गुजरात में, ठीक है, बंदरगाह वाला शहर था वहां से, ठीक है, बंदरगाह वाला शहर। ग्रीनविच मेरिडियन टाइम और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अंदर में कितने समय का अंतर है, ठीक है। ग्रीनविच मेरिडियन टाइम ये कौन से वाले देशांतर पर आती है, चलो ये बता दो मेरे को, एक थोड़ा हाई लेवल क्वेश्चन भी तो बने आपका, ठीक है। और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम या इंडियन भारतीय मानक समय जो है ये कौन से वाले मेरिडियन पर आता है, ये बता दो आप लोग, कौन से वाले देशांतर पर आता है, बताओ जल्दी से। एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी वालों कहाँ से आ गए तुम? एक सौ अस्सी कैसे होगा भाई? ग्रीनविच मेरिडियन टाइम मतलब प्राइम मेरिडियन बोलते हैं इसको, प्राइम मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन बोला जाता है, मेरिडियन, प्राइम मेरिडियन, ठीक है, आप लोगों का प्राइम मेरिडियन हो गया आप लोगों का ये, ओके। इसको आप लोग जीरो डिग्री बोलते हो, जीरो डिग्री, तो ये आपका जीरो डिग्री लॉन्जिट्यूड है, जीरो डिग्री लॉन्जिट्यूड। और भारत का मानक समय जो है वो डिसाइड होता है आप लोगों का eighty two and a half degree east longitude से, ईस्ट, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट से, ओके। तो ये आप लोगों को मैंने एक्स्ट्रा पॉइंट बता दिया जो याद रखना है आप लोगों ने, साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट में है भारत, और इन दोनों के बीच में जो समय का अंतर है वो है साढ़े पाँच घंटे।
समय का अंतर जो है आप लोग बता देते हैं कि भाई बहुत आसानी से साढ़े पाँच घंटे का अंतर है, ये आप लोगों को मैंने बता दिया। लेकिन एक हाई लेवल क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी मैंने आप लोगों को करवा दिया यही के यही कि भाई Greenwich meridian time zero degree longitude है आप लोगों का, और इंडियन स्टैंडर्ड मेरिडियन या इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है आप लोगों का वो साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट वाली लाइन है आप लोगों की। दोनों के दोनों भी याद रखना है आप लोगों ने। देख रहे हो आप लोग एक एक क्वेश्चन से हम लोग एक्स्ट्रा क्वेश्चन की कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं, उन सारी चीज़ों को हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हम लोग यहाँ पर मैं आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ में हमारे, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो साढ़े बयासी डिग्री ईस्ट वाली जो लाइन है ये हमारा स्टैंडर्ड मेरिडियन टाइम है। मैं एक हाई लेवल क्वेश्चन आप लोगों से और पूछ लूँ, ठीक है। आप लोग मुझे बताओ कि भारत का मानक जो याम्योत्तर है जहाँ से हमारा टाइम डिसाइड होता है वो कितने राज्यों में से जाता है, कितने राज्यों में से जाता है, जल्दी जल्दी बता दो। देखो अगर पेपर क्लियर करना है फ्रेंड्स, जो मैं पॉइंट बता रहा हूँ ना आपको आगे आगे और पिच्छू का जो पॉइंट बता रहा हूँ एक एक चीज़ का, वही आप लोगों को मदद करेंगे एग्जाम में क्लियर करने में। तो जो बच्चे देख रहे हैं वो जल्दी जल्दी से यहाँ पर मैं जो है आंसर भी करते रहेंगे जो जो मैं सवाल पूछ रहा हूँ आप लोगों से, क्योंकि फ्रेंड्स यही चीज़ें जो आप लोगों को एग्जाम क्लियर करवाएंगी, ठीक है। चलो, निम्नलिखित में से किस फसल को वृद्धि के लिए दो सौ दस पाला रहित दिन और तेज चमकीली धूप की आवश्यकता होती है? एनसीईआरटी ज्योग्राफी, ठीक है, एनसीईआरटी ज्योग्राफी का क्वेश्चन है आप लोगों का ये, ठीक है, एग्रीकल्चर नाम के टॉपिक का। निम्नलिखित में से किस फसल को वृद्धि के लिए दो सौ दस दिन, तो दो सौ दस दिन जो है कोहरा नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है, तेज धूप होनी चाहिए, कोहरा पाला रहित मतलब कि फ्रोस्ट नहीं होना चाहिए, मतलब कोहरा नहीं होना चाहिए उसके लिए। तो ये है आपका कॉटन। कॉटन जो है जब उगता है तो कोहरा वगैरह ना हो और तेज धूप हो, चमकीली धूप हो और काली मिट्टी रहेगी, रेगुर मिट्टी, तो ज़्यादा अच्छे से ये उगता है, ठीक है, कॉटन आप लोगों का। तो आंसर आपका हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने, ठीक है, answer is option number D. तो कॉटन को दो सौ दस दिन फ्रॉस्ट फ्री डेज की जरूरत होती है। ब्लैक कॉटन सॉइल के अंदर में, रेगुर मिट्टी के अंदर में सबसे अच्छा उगता है ये। वैसे ये उग तो एलुवियल सॉइल में भी जाता है, लेकिन सबसे बेस्ट जो उगता है वो उगता है ब्लैक सॉइल में, रेगुर मिट्टी भी कहा जाता है काली मिट्टी को, ठीक है, रेगुर मिट्टी, ठीक है। चलिए now friends, निम्नलिखित में से कौन पल्लवों की राजधानी थी? पल्लव लोगों की राजधानी कौन सी थी? चलो जल्दी जल्दी बताओ। आज सुबह मैंने जब बिहार वाली क्लास ले रहा था उसके अंदर में भी आप लोगों से कहा था मैंने कि ये इसको याद करना है आप सभी लोगों ने, पूरा का पूरा हम लोगों ने याद है ना आप लोगों को, महेंद्र वर्मन से स्टार्ट करके कहा हम लोग पहुंच गए थे पल्लव में। तो पल्लव, महेंद्र वर्मन जो है वो पल्लव राजा थे जी। वेरी गुड फ्रेंड्स, बहुत बढ़िया। तो पल्लवों की राजधानी थी कांचीपुरम। कांचीपुरम। अब मैं एक और चीज अब आगे बढ़ाता हूं आप लोगों को, देखो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो आप लोग, आंसर्स आ रहे हैं ना आप लोगों के, मुझे मजा आ रहा है, आप लोगों के रिस्पॉन्स आ रहे हैं। बच्चे ने देखो ग्यारह सौ बच्चे यहाँ पर मैं देख रहे हैं, साढ़े सात सौ के करीब लाइक कर दिए। जल्दी जल्दी से हजार का नंबर पार करना है आप लोगों ने, इसमें भी मैं मजा आ रही है, जब मजा आती है ना तो फिर और पढ़ाने का मन करता है, फिर बहुत सारी चीजें। कांचीपुरम के अंदर में कैलाश नाथ मंदिर है, कैलाश नाथ मंदिर, कैलाश नाथ टेम्पल, ठीक है। ये किसने बनाया था कैलाश नाथ टेम्पल? ये क्वेश्चन यूपी सुपर टेट में आया था, यूपी सुपर टेट के अंदर में, ठीक है, यूपी सुपर टेट के अंदर में। तो ये क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपका? तो कैलाशनाथ टेम्पल जो है फ्रेंड्स, ये आप लोगों ने याद रखना है, ये बनाया था आपका नरसिंह वर्मन दो ने, नरसिंह वर्मन दो ने, ठीक है। अब एक चीज और बता दूं आप लोगों को, ये तो सुपर टेट वालों ने पूछ लिया नरसिंह वर्मन दो। एक और पॉइंट बता दूं आप लोगों को मैं, नरसिंह वर्मन दो जो है ना, इसको प्यार से राजसिम्हा भी कहा जाता था, राजसिम्हा, राजसिम्हा, ठीक है। तो राजसिम्हा किसको कहा जाता था, ये क्वेश्चन भी आपको बता दिया मैंने। राजसिम्हा नरसिंह वर्मन दो को कहा जाता था, जो कि पल्लव राजा था, और कांचीपुरम में कैलाशनाथ टेम्पल भी उसी ने बनाया है। कैलाशनाथ टेम्पल या कैलाशनाथर टेम्पल भी बोला जाता है। कांचीपुरम उनकी राजधानी थी, ये याद रखेंगे आप सभी लोग, ठीक है। तो ऐसे ही बढ़िया तरीके से आप लोग करते रहिए, जो है आप लोग पढ़ते रहोगे, मेरे को मजा आएंगे, मैं आप लोगों को बताता रहूंगा। अब यहाँ पर मैं ना, मेरे को रायचूर दोआब दिख रहा है यार, और रायचूर दोआब दिख रहा है तो फिर आप लोग इतने प्यारे प्यारे बच्चे हैं और आप लोग आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो रायचूर दोआब, ये क्वेश्चन कितने सारे एग्जाम में आ चुका है, रायचूर दोआब वाला क्वेश्चन, कि कौन से दो नदियों के बीच में है रायचूर दोआब। तो रायचूर दोआब कौन से दो नदियों के बीच में है, ये भी आंसर कर दो आप लोग, ठीक है। जी हाँ अमन, रथ मंदिर जो थे महाबलीपुरम के अंदर में, वो भी इसने बनवाए थे नरसिंहवर्मन दो ने। रथ मंदिर नहीं बनाए थे उसने, उसने बेसिकली जो है तटीय मंदिर बनाए थे महाबलीपुरम के। जो रथ मंदिर थे इसके परदादा नरसिंहवर्मन एक ने बनवाए थे। कृष्णा और तुंगभद्रा नदी, वेरी गुड फ्रेंड्स, ये याद रखना आप लोग, कृष्णा, ठीक है, और तुंगभद्रा नदी, तुंगभद्रा, भद्रा, ठीक है, तुंगभद्रा। वैसे कृष्ण तुंगभद्रा तुंगभद्रा नदी जो है वो कृष्णा में ही जाकर मिल जाती है। तो ये जो एरिया है आप लोगों का, ये रायचूर दोआब के नाम से जाना जाता है आप लोगों का, रायचूर दोआब के नाम से। याद रहेगा आप सभी लोगों को ये चीज। चलिए बहुत बढ़िया, ओके। और भी चीजें आप लोगों की आगे में हम लोग बात करेंगे, आगे में और बहुत सारे क्वेश्चंस है उनके बारे में भी हम करेंगे। जितना ज़्यादा आप लोगों का रिस्पॉन्स रहेगा उतना ज़्यादा जो है फ्रेंड्स मैं आपको और बताता जाऊंगा। दिल्ली सल्तनत पर कितने राजवंशों ने शासन किया है? तो दिल्ली सल्तनत के ऊपर में कितने राजवंशों ने शासन किया है, जल्दी जल्दी से बता दो आप सभी लोग। तो दिल्ली राजवंश, दिल्ली सल्तनत जो है फ्रेंड्स, इसके ऊपर में शासन किया गया है तीन सौ बीस साल तक, ठीक है, तीन सौ बीस साल तक पांच राजवंशों ने शासन किया है। पहला राजवंश था आपका गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी। दूसरा वाला था आप लोगों का फ्रेंड्स यहाँ पर में खिलजी वंश, ठीक है, खिलजी। फिर था तुगलक, तुगलक, तुगलक वंश, ठीक है, तीसरे नंबर का। चौथे नंबर का था सैयद वंश, सैयद वंश, और पांचवा था लोधी वंश, लोधी वंश। आपको पता है फ्रेंड्स यहाँ पर में ये आपका पहला अफगान वंश था, फर्स्ट अफगान, अफगान, ठीक है, पहले अफगान डायनेस्टी के लोग थे लोधी वंश वाले, पहले अफगान लोग, ओके। ये जो पहले चार है ये तुर्क ओरिजिन के थे, कहीं ना कहीं तुर्क ओरिजिन के थे। इवन सैयद को जो है कई बार अरब से भी जोड़कर देखा जाता है, लेकिन फ्रेंड्स मेनली तुर्क ओरिजिन के थे ये पहले चार। और पांचवें नंबर का जो था वो तुर्क ओरिजिन आपके अफगान था, ये लोधी वंश जो है वो अफगान था। तो भारत में पहला अफगान वंश कौन सा था, ये क्वेश्चन आपका निकल के आ गया सामने में। इसको तो हम लोग एकदम एक झटके में उड़ा देंगे यार। पांच राजवंशों ने दिल्ली सल्तनत पर शासन किया है, ठीक है, बारह सौ छह से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस तक, ठीक है, तीन सौ बीस साल तक पांच राजवंशों ने। लेकिन इनमें भी ये तुर्क वंश थे शुरुआती, इनको अर्ली तुर्क कहा जाता है, गुलाम वंश को अर्ली तुर्क, मामलुक वंश भी कहा जाता है उसको, ओके। और लोधी वंश अफगान थे ये लोग, ये याद रखेंगे आप सभी लोग। अगर आप पढ़ने के लिए रेडी हो तो मैं आप लोगों को बहुत सारा पढ़ाने के लिए रेडी हूँ। फिर चलिए आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर मैं आप लोग देख सकते हो मामलुक वंश, इसी को गुलाम वंश भी कहा जाता है, इल्बरी तुर्क वंश भी इसको बोलते हैं, इल्बरी तुर्क वंश, ठीक है, इल्बरी तुर्क या अर्ली तुर्क, ठीक है, शुरुआती तुर्क वंश। फिर खिलजी, तुगलक, सैयद, ये सब के सब तुर्क थे, लोधी अफगान थे, ये याद रखना है आप सभी लोगों ने। यंग बंगाल आंदोलन सोलह सौ छब्बीस से सोलह सौ बत्तीस की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? D triple S B, P G T, history, female general और अनेकों shift, D triple S B की अनेकों शिफ्ट, एस एस सी की अनेकों शिफ्ट के अंदर में, और पता नहीं कितनी ही एग्जाम्स अलग अलग हो गई जिसके अंदर में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया कि भाई यंग बंगाल आंदोलन के प्रणेता कौन थे, यंग बंगाल आंदोलन की स्थापना कहाँ हुई थी, कलकत्ता में, और हेनरी विवियन डेरोजियो इसके संस्थापक थे, ये याद रखना है आप लोगों ने, ठीक है, हेनरी विवियन डेरोजियो। तो आंसर इसका हो जाएगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए आपका, ठीक है। Now friends ये पूरी की पूरी लिस्ट है, और मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन पूछेगा तो पूछेगा इसी में से ही। इसको आप लोगों को एक हमारा जो टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप, उसको ज्वाइन कर लेना आप लोग फ्रेंड्स, उसके ऊपर में मिल जाएगा आपको। आ, मैं आपको टेलीग्राम ग्रुप लिख देता हूँ यहाँ पर मैं, Danish Shaikh, D A N I S H S H E I K H, ऐसे सर्च करोगे ना आप लोग, आपको मिल जाएगा दानिश शेख टेलीग्राम ग्रुप। और Teaching pariksha टेलीग्राम ग्रुप भी है, इसको भी आप लोग ज्वाइन कर लेना, तो उसके ऊपर में भी आपको मिल जाएगा Teaching pariksha परीक्षा, ओके, टेलीग्राम के ऊपर में। तो वहां पर मैं, मैं डलवा देता हूँ, टीम प्लीज इसको डाल देना आज यहाँ पर मैं, ताकि बच्चों को ये मिल जाए हमारा पूरा का पूरा जो पूरी की पूरी लिस्ट है आप लोगों की। ये बहुत ही काम की लिस्ट है, बहुत ही आप लोगों को काम आने वाली है, ओके। कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर देश की जलवायु को प्रभावित करती है? कौन सी अक्षांश रेखा जो है भारत के मध्य से होकर जाती है? भाई भारत के बीचों बीच में से कौन सी रेखा जाती है भारत के लगभग लगभग बीच में से? तो वो जाती है फ्रेंड्स हमारी कर्क रेखा, ठीक है। तो कर्क रेखा भारत में से जाती है, इक्वेटर तो जाती नहीं, पूरा बिल्कुल बीचों बीच में है इक्वेटर, और इक्वेटर के ऊपर में है भारत पूरी तरह से, ठीक है। कैप्रिकॉन उसके भी नीचे है, ठीक है। अंटार्कटिक सर्कल मतलब क्या हम अंटार्कटिका के पास में है क्या? ओके, तो आंसर आप लोगों को हो जाएगा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इनमें से। तो answer is option number C. Seventy five percent लोगों ने आंसर लगाया था, और इक्वेटर वालों ए जो है यहाँ पर में सत्रह प्रतिशत लोगों ने आंसर लगाया है ए, ठीक है। इक्वेटर के पास रहते क्या हम लोग? हुँ? आंसर आप लोगों का हो जाएगा फ्रेंड्स ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। यहाँ देख सकते हो आप लोग, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आप लोगों का साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ वाली लाइन है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। कितने राज्यों में से जाती है Tropic of Cancer? Tropic of Cancer कर्क रेखा जो है हमारे भारत के आठ राज्यों में से जाती है, जिसमें से सबसे बड़ा एरिया जो है वो कवर करती है मध्य प्रदेश के अंदर में, ठीक है। ये भी याद रखोगे आप सभी लोग।
अब इस क्वेश्चन का आंसर जिसने कर डाला उसकी लाइफ झिंगा लाला। ओके, जल्दी जल्दी से बताइए इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आप लोगों का, ठीक है। और यहाँ पर मैं मैं आभा शुक्ला जी का बहुत ज़्यादा यहाँ पर मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि जब मैंने आप लोगों से कहा कि आप लोगों के लिए हम लोग जो शुरुआत में हम लोगों ने जो क्वेश्चन किया था उसका मैं आपको रिवीजन करवाऊंगा और आप लोगों से पूछूंगा, तो उन्होंने जो है क्या किया फ्रेंड्स, उन्होंने यहाँ पर मैं इस क्वेश्चन को आप लोगों के लिए जो है अरेंज कर दिया। यहाँ पर मैं U P P C S civil services दो हज़ार सोलह का जो क्वेश्चन था उसको आप लोगों के लिए, ताकि आप लोग इसकी रिवीजन कर सके। जल्दी से सभी के सभी लोग एक लाइक कर देंगे फ्रेंड्स, सभी के सभी लोग जितने भी लोग देख रहे हैं सभी लोग लाइक का बटन जरूर दबा देंगे। हिंदी ऑनर्स वालों के लिए हिंदी रहेगा और हिंदी के अंदर में जो हिंदी वाली आपकी ईशा मैम है वो आपको बेहतर तरीके से पूरा उसके अंदर में बता पाएंगी, ठीक है जी। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं बात करूँ लानोस की, तो लानोस तो आज ही पढ़ा ना हमने। कितने बच्चे हैं यहाँ पर मैं जो स्टार्टिंग से जुड़े थे, हाथ ऊपर करेंगे, एकदम स्टार्टिंग से एकदम आज बिल्कुल आ गए थे पहले क्वेश्चन में ही। पहला क्वेश्चन लानोस आपको बताया फ्रेंड्स कहाँ पर में है, वेनेजुएला के अंदर में। और वेनेजुएला जो है ये साउथ अमेरिका की एक कंट्री है आपकी, साउथ अमेरिका की, ब्राजील के पास में, ठीक है। स्टेपी जो है ये कहाँ का है आप लोगों का, ठीक है, स्टेपी आप लोगों का, प्रेरीज और वेल्ड। वेल्ड जो है फ्रेंड्स आप लोगों को पता है ये अफ्रीका के अंदर में, साउथ अफ्रीका के अंदर में, प्रेरीज नॉर्थ अमेरिका के अंदर में। ओके, अब बात करते हैं हम लोग स्टेपी की। तो स्टेपी को आप लोग समझो ध्यान से, मेरी बात को समझो आप लोग। ये जो स्टेपी है ना ये है हमारा जो है मध्य एशिया में। यहाँ पर मैं मान लीजिए आप लोगों का भारत है ये, ठीक है, यहाँ पर मैं मध्य एशिया और कुछ एरिया यूरोप का लगता है उसमें, कुछ एरिया, ठीक है। अस्सी परसेंट एरिया स्टेपी का जो है आप लोगों का एशिया में आता है, मध्य एशिया में, कुछ हिस्सा इसका यूरोप में भी जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से अगर हम लोग बाकी ऑप्शंस को भी लगा दे और आप लोग इससे अटक भी जाते तो भी आप लोग आराम से इसका आंसर कर पाते हैं फ्रेंड्स। लानो साउथ अमेरिका के अंदर में एक ही जोड़ी जो है वो चार के साथ लगने वाली है आप लोगों की, तो दो आंसर नहीं हो सकता था, ठीक है। प्रेरीज जो है नॉर्थ अमेरिका के अंदर में है, प्रेरीज नॉर्थ अमेरिका, सी की जोड़ी वन के साथ लगेंगी। सी की जोड़ी वन के साथ में केवल एक ही जगह पे लगी है और कहीं नहीं लगी है, देखो केवल एक जगह पे लगी है सी की जोड़ी वन के साथ में, तो आंसर ए के अलावा कुछ हो, वन के अलावा कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। बावन परसेंट लोगों ने आंसर दिया है यहाँ पर मैं। ओके, तो स्टेपी जो है फ्रेंड्स ये आप लोगों का वैसे तो सेंट्रल एशिया में पाया जाता है, ठीक है, लेकिन फ्रेंड्स आपको बता दूं कि कुछ हिस्सा इसका यूरोप के अंदर में भी होता है, सेंट्रल एशिया और यूरोप के टच करता है यहाँ पर में, ये याद रखना है आपने। इसी वजह से इसका आंसर जो है आप लोगों को ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा या ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये पूरी की पूरी लिस्ट है आप लोगों की जो आप लोगों को बताया था। जल्दी से सभी लोग यहाँ पर मैं लाइक एंड शेयर करते रहेंगे। जितने भी लोग हैं फ्रेंड्स, जो लोग Teaching pariksha के साथ में जुड़कर पढ़ाई करना चाहते हैं, इवन सीटेट के लिए आप लोगों के जो कोर्सेज है फ्रेंड्स उसके ऊपर में भी आप लोग यहाँ पर में जुड़ सकते हो। आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जो बिहार हंड्रेड वाला जो कोर्स है आप लोगों का, स्टूडेंट्स की हैवी डिमांड के ऊपर में और जो कॉल नहीं लग पा रहे थे उसकी वजह से जो है आप लोगों का इसको एक्सटेंड किया गया है। बिहार फिफ्टी जो कोड है आपका उसको।
ओके, तो जितने भी लोग हैं जो लोग जुड़ना चाहते हैं, चाहे सीटेट हो चाहे कोई भी कोर्स हो आपका, Teaching pariksha का कोई भी कोर्स हो, आप लोग इसको लगा सकते हो ताकि आप लोग इसका लाभ उठाकर जो है फ्लैट फिफ्टी परसेंट ऑफ यहाँ पर मैं ले सके। जितने भी आपके सिलेक्शन कोर्सेज चल रहे हैं, ठीक है, आप लोग इन सभी का लाभ उठाइए। बाकी मिलते हैं फ्रेंड्स हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। आप लोगों को आप लोगों की जो ये जो दो चीज़ें थी उसको मैंने बताया आप लोगों को, दानिश शेख और Teaching pariksha के ऊपर में आप लोगों को भी मिल जाएगा ये, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you very much, take care and bye, God bless you all, thank you, thank you friends.